अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी Unacademy Plus से करिए। Unacademy की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, अपना एग्जाम चूज करिए और उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर करने के बाद आपको रेफरल कोड की जगह डिस्काउंट कोड एंटर करना है PMYT। ये डिस्काउंट कोड एंटर करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट कोड पूरे Unacademy पर वैलिड है, भले ही आप UPSC, SSC, bank, CDS, NDA, state PSC, UGC, IIT, NEET किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं PMYT ये डिस्काउंट कोड लगाइए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। I hope आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। जितने भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो भी किसी गवर्नमेंट एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं और current affairs उसमें पूछा जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। Current affairs में मेनली दिक्कत यही रहती है कि कैसे हम तैयार करें, इतना ज़्यादा सिलेबस होता है, इतना ज़्यादा होते हैं current affairs, कैसे हम तैयार करें, या फिर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कौन से टॉपिक्स आपके रहते हैं जहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में सारे ही डाउट्स आपके क्लियर कर दिए जाएंगे। वीडियो में आगे चलने से पहले मैं आपको बता दूं, इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि आपका Unacademy Plus का जो प्राइस हाइक है 25 जनवरी से हो रहा है। तो अगर कोई इच्छुक है लेने के प्लस सब्सक्रिप्शन तो आप उससे पहले ही ले लेना, उसके बाद प्राइस हाइक हो जाएगा। और जब सब्सक्रिप्शन लेना है तब PMYT जैसे ही आप अप्लाई करेंगे, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। अब चलते हैं वीडियो में आगे। सबसे पहले तो जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, क्लासेस में भी आप लोग के क्वेश्चंस आते हैं कि मैम हम तैयारी करें current affairs की, कितने मंथ्स का हम current affairs कवर करें, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है। तो देखो, जब भी आपका एग्ज़ाम है, कोई सा भी एग्ज़ाम हो गया, मेनली ये देखा जाता है कि मिनिमम आपका सेवन टू एट मंथ्स आप मान के चलें, इतना तो आपको करना है, या फिर सिक्स टू सेवन भी मंथ्स आप बोल सकते हैं, मिनिमम इतना करना है, ठीक है। और ख़ास तौर पे जिस भी मंथ में आपका एग्ज़ाम है उससे दो तीन महीने पहले का, टू थ्री मंथ्स पहले का, वो तो आपको एकदम रटा होना चाहिए। जितना भी current affairs है वो एकदम लेटेस्ट रहता है, तो उससे ज़्यादा पोर्शन पूछा जाता है। और बाकी आपको पूरा कवर करना है तो सेवन टू एट मंथ्स का तो करना ही करना है, और उससे पहले का भी, और ये सब आपका तैयार हो गया है तो एकदम स्ट्रांग बनना चाहते हो कि कहीं से भी कोई क्वेश्चन आए तो आप कर लो, तो उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप एक साल का पूरा करंट अफेयर कर लो, ठीक है। तो एक साल का कर लो तो बहुत अच्छी बात है। बाकी सेवन टू एट मंथ्स आप मान के चलो इतना आपको करना ही करना है। और या फिर अगर आपके पास टाइम बहुत कम है, टाइम नहीं बचा है और कुछ भी आपने तैयार नहीं किया है, तो दो तीन महीने पहले का तो आप कवर कर लो, ठीक है। ये बात हमने कर ली कितने मंथ्स के current affairs आपको करने रहते हैं। अब बात आती है, क्योंकि current affairs खुद में बहुत वास्ट है, बहुत सारा सिलेबस होता है, बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, तो हमें क्या-क्या करना है, हर चीज़ नहीं करनी होती है, ठीक है। एग्जाम का पैटर्न चेक करके उसके अकॉर्डिंग करना होता है। जैसे हम अगर SSC की बात करें, SSC में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहां से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब से आपका TCS आया है तब से आपका current affairs का वेटेज भी इंक्रीज हो गया है थोड़ा सा, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप मान सकते हो सोलह से अट्ठारह नंबर का आपका वहीं से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर current affairs आपका इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और शुरू से ही आप तैयारी स्टार्ट करते चलोगे current affairs की तो बाद में दिक्कत भी नहीं आएगी, आराम से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। चलो अब देखते हैं भाई टॉपिक्स क्या रहते हैं।
ये रहे आपके टॉपिक्स। यहाँ पे मैंने एक जगह नोट डाउन कर दिए हैं टॉपिक्स। इसके बाद हम एक एक टॉपिक पर कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या क्या आपको पढ़ना है किस टॉपिक में, वो सब साथ के साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक एक क्वेश्चन हम सैंपल के तौर पर उसका भी देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपकी पूरी लिस्ट है। सबसे पहले आपके सीएम और गवर्नर, जितनी भी इंडियन स्टेट्स हैं सबके सीएम और गवर्नर ये आपको पता होने चाहिए। ये एकदम आपके फिंगर पॉइंट्स पर होने चाहिए, फिंगर टिप्स पर होना चाहिए कि कौन सीएम है, कौन गवर्नर है, कौन सी कैपिटल है हर स्टेट की, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मिलिट्री एक्सरसाइजेज। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंडिया के साथ जिस जिस कंट्री की मिलिट्री एक्सरसाइजेज होती हैं उन सब के नेम्स और कभी-कभी लोकेशन भी पूछ ली जाती है कि ये वाली एक्सरसाइज कहाँ पर हुई है। काफ़ी न्यूज़ में जो रही हो एक्सरसाइज उसकी लोकेशन भी पूछ ली जाती है। तो ये पॉइंट्स आपको कवर करते हुए चलने हैं। फिर है आपका स्पोर्ट्स इवेंट्स। स्पोर्ट्स में आपके कई टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अ, कोई इवेंट हुआ है वो कहाँ पे ऑर्गेनाइज कराया गया है, या फिर इसमें कौन विनर रहा है, ठीक है, या फिर कोई मेडल जीता है कहाँ पर, तो उसमें नंबर वन मेडल टैली में कौन रहा है, तो ये सब आपसे पूछा जा सकता है। और कई बार मैस्कॉट्स भी रखे जाते हैं, उन पर भी आपका क्वेश्चन बनता है स्पोर्ट्स इवेंट से। फिर आते हैं places and person in news. जो भी आपके जगह है कुछ ऐसी जो कि न्यूज़ में रही थी, या फिर कोई पर्सन ऐसा है जो कि न्यूज़ में रहा था, तो उन पर भी क्वेश्चन बनते हैं। अवार्ड्स एंड ऑनर्स, काफ़ी सारे अवार्ड्स वगैरह दिए जाते हैं, वो सब भी आपको देखने होते हैं। केवल इंपॉर्टेंट देखने होते हैं, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, केवल जो इंपॉर्टेंट हुए हैं वो आपको देखने होते हैं। अपॉइंटमेंट्स हुए नए, जैसे कहीं के प्रेसिडेंट बने हैं, कहीं के प्राइम मिनिस्टर बने हैं, या कहीं के चेयरमैन बने हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के, तो वो सब आपको देखने होते हैं। कहीं का नेम चेंज कर दिया गया है, किसी रेलवे स्टेशन का नेम चेंज कर दिया, किसी सिटी का नेम चेंज कर दिया, वो सब आपको ध्यान रखना है। ग्लोबल इवेंट्स प्लेसेस हेल्ड, यानी कि जो भी आपके समिट्स वगैरह होते हैं, आपने देखे होंगे कि इंटरनेशनली कोई समिट हो रहा है या फिर नेशनली कोई समिट हो रहा है, तो कौन सी सिटी में कराया गया, कौन सी कंट्री में कराया गया, या फिर उसकी अगर कोई थीम रखी गई है, या फिर वहाँ पर, अ, इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया है, तो ये पॉइंट्स आपको देखने रहते हैं। फिर है आपका फर्स्ट विमेन अकम्प्लिशमेंट्स, ठीक है, इंडिया की फर्स्ट वुमेन इस कैटेगरी में, या फिर, अ, ओवरऑल देखा जाए पूरे वर्ल्ड में कोई ऐसा अकम्प्लिशमेंट हुआ है फर्स्ट फीमेल, तो आपको वो सब यहाँ पर देखने हैं। नेबरिंग कंट्रीज़ की हम बात करें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ से भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। इंटरनेशनल एंड नेशनल सर्वेज, कुछ सर्वेज होते हैं, ठीक है, कि ये वाला सर्वे लिया गया है, इसमें ये देखा गया कि, अ, ये चीज़ सबसे ज़्यादा यहाँ पर है, तो इस टाइप के जो सर्वेज होते हैं वो भी मेन मेन पॉइंट्स आपको याद रखने होते हैं कि किसने टॉप किया है इस टाइप से। Government schemes and programmes, main main schemes किसने लॉन्च करी, कौन सी स्टेट में लॉन्च की गई, किस पर्पज़ के लिए लॉन्च की गई, ये सब पॉइंट्स आपको देखने होते हैं। डेज एंड थीम्स, किस दिन, कौन सी डेट को कौन सा दिन मनाया जाता है और उसकी थीम क्या रखी गई थी इस बार, ये भी आपसे पूछ लिया जाता है। फिर आता है आपका बुक्स एंड ऑथर्स, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कौन सी बुक किसने लिखी है, मेनली यही पूछा जाता है, ठीक है। या तो कभी वो ऑथर दे देगा और बुक का नेम दे देगा तब आपको सिलेक्ट करना होगा, या फिर कभी बुक का नेम दे देगा और ऑथर पूछेगा तब आपको सिलेक्ट करना होगा।
फिर है लास्ट आपका रैंकिंग्स, ठीक है, जो इंडेक्सेस वगैरह निकलते हैं, जो रिपोर्ट्स निकलती हैं, उसमें इंडिया की रैंक क्या है, नंबर वन पर कौन है और किस ऑर्गेनाइजेशन ने वो वाली रैंकिंग निकाली है। मेनली आपका दो पॉइंट्स पूछे जाते हैं, इंडिया की रैंक और नंबर वन पर कौन है। ये आपके कुछ टॉपिक्स हो गए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी आपका यहाँ पर एक मिसलेनियस भी आप ऐड कर सकते हो, क्योंकि बाकी जो भी कुछ बचता है वो आपका मिसलेनियस में ही आएगा फिर, तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। ये हमने ब्रीफ में देख लिया कौन कौन से आपके टॉपिक्स हैं। अब एक बार देखते हैं एक एक टॉपिक के बारे में जाके कि कौन कौन से क्वेश्चन किस किस टाइप से आपके यहाँ पर बन सकते हैं। चलिए, सबसे पहले आता है आपका अपॉइंटमेंट्स। अब अपॉइंटमेंट्स में आपको देखो कैसे करना है। जब भी आप current affairs की तैयारी कर रहे हो, पढ़ना आपको एमसीक्यू फॉर्म में है, उससे थोड़ा सा आपके माइंड में सेट होता है कि किस टाइप से आपका क्वेश्चन फॉर्म किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन जो नोट्स बनाने हैं, नोट्स कभी भी आपको पूरा पूरा क्वेश्चन नहीं लिखना है, पूरे पूरे ऑप्शंस नहीं लिखने हैं, आपको बुलेट फॉर्म में नोट्स बनाने होते हैं, उससे ज़्यादा इफेक्टिव रहता है प्रिपरेशन करने के दौरान। जैसे अगर मैं बात करूं आपसे कि कहीं के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, ठीक है, आपने क्वेश्चन पढ़ा who is the president of this country, ठीक है, ऑप्शंस में आपको कई सारे मिल गए और करेक्ट आंसर आपने देख लिया। आपको नोट्स कैसे बनाना है, president, president of dash country और इज इक्वल टू लगा के नेम लिख दिया, ठीक है, इस टाइप से। अब साथ के साथ यहाँ पर जो कंट्री लिखी थी उसकी कैपिटल भी यहाँ पे लिख दो और उसकी करेंसी भी यहाँ पर लिख दो, तो यहाँ पे आपकी एक लाइन में ही तीन चार क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और अगर प्राइम मिनिस्टर भी यहाँ के नए बने हैं तो प्राइम मिनिस्टर भी लिख दो यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसे बुलेट फॉर्म में आप नोट्स बनाया करो, इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी, ताकि बाद में जब रिविजन करना होता है एग्जाम टाइम पर उसमें भी आपको ईजी पड़ेगा। काफ़ी कम स्पेस में स्पेस में आपने काफ़ी सारे पॉइंट्स नोट कर रखे होंगे और जल्दी जल्दी आप रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। हाँ जी, अब अपॉइंटमेंट्स में देखो कहीं के प्रेसिडेंट हो गए, नए अगर बने हैं, पुराने ज़्यादा नहीं देख रहे, नए अगर बने हैं, कहीं के पीएम हो गए, ठीक है, या फिर हमारी कंट्री में ही किसी ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन बने हैं या सीईओ बने हैं, ठीक है, या कोई और अपॉइंटमेंट हुआ है नया, ये सारे अपॉइंटमेंट्स आपको देख के जाने हैं। या फिर अपॉइंटमेंट अगर नया नहीं भी हुआ है तो सपोज करो कोई बाहर का प्राइम मिनिस्टर है जो कि इंडिया को विजिट कर रहा है, तो वहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि इस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर का नेम क्या है, तो वहाँ से भी आपका पूछा जा सकता है क्योंकि वो न्यूज़ में रहे थे। तो ये सारे आपके अपॉइंटमेंट्स के अंदर में आते हैं। अब एक बार हम देख लेते हैं एक क्वेश्चन इस टाइप का, Who has been appointed as the Chief Justice of Odisha High Court? Odisha High Court के चीफ जस्टिस कौन बने हैं? ये भी रिसेंट है, नया है, अपॉइंटमेंट है, ठीक है, चीफ जस्टिस सेलेक्ट किए गए हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर देखो आपका क्या होगा, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका option number C, S Muralidhar, ठीक है। अब आपने ये क्वेश्चन देखा, ठीक है, तो ऐसा नहीं है अपनी कॉपी में आप पूरा पूरा ऐसे नोट करोगे पूरा क्वेश्चन की फॉर्म में, आपको सिंपली कैसे नोट करना है, बुलेट फॉर्म में लिखना है। आपको लिखना है Chief Justice of Odisha High Court, ठीक है, डैश लगा के नाम लिख दिया आपने एस मुरलीधर, और उड़ीसा की कैपिटल, सीएम और गवर्नर यहाँ पर नोट कर दिया पूरा। ठीक है, अब यहाँ पर जो ऑप्शंस थे, ऑप्शंस में अगर कोई ऐसा है जो कि आपका न्यूज़ में रहा है हाल फिलहाल, तब आपको वो भी नोट करना है, और नहीं रहा है तब आपको एकदम स्किप कर देना है। अब जैसे यहाँ पर मुझे संजीव बनर्जी का नेम दिख रहा है, ये भी आपके न्यूज़ में रहे क्योंकि इनको चीफ जस्टिस बनाया गया कौन से हाई कोर्ट के, मद्रास हाई कोर्ट। ठीक है, मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ये बने हैं। हिमा कोहली हैं, ये भी काफ़ी न्यूज़ बनी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है इनफैक्ट, ये आपकी तेलंगाना हाई कोर्ट की बनी है। ठीक है, और फर्स्ट फीमेल चीफ जस्टिस है वहाँ की, तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। फर्स्ट वर्ड जब भी ऐड हो जाता है आपका ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। पंकज मित्तल है, ये आपके जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख के बने हैं हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। ठीक है, तो ये सारे ही आपके न्यूज़ में थे, तो ये सारे आपको ध्यान रखना है। तो जब नोट्स बनाओगे नीचे आपने chief justice of Madras high court और नेम लिख दिया, chief justice of Telangana high court name लिख दिया। इस टाइप से आप नोट फॉर्म में बनाया करो बुलेट पॉइंट्स में, ऐसे जल्दी याद भी हो जाता है और रिविजन करने में भी आसानी रहती है। I hope यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। Sadyr Japarov has been appointed as the president of which country? किस कंट्री के प्रेसिडेंट बने हैं सैदिर जपरोव? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, that is Kyrgyzstan. Kyrgyzstan के बने हैं ये प्रेसिडेंट। ठीक है, अब क्या हुआ, आपने क्या करा, प्रेसिडेंट देखा, नाम याद कर लिया, हो गया। नहीं, केवल ऐसे नहीं छोड़ना है, ये प्रेसिडेंट बने हैं तो किर्गिस्तान जो कंट्री है ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो यहाँ पर किर्गिस्तान की कैपिटल और करेंसी, ज़्यादा कुछ नहीं, केवल कैपिटल और करेंसी, क्योंकि कैपिटल और करेंसी भी ऐसा है जो कि आपका इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। अब आपको लगता होगा कि इतनी सारी कैपिटल्स हैं, इतनी सारी करेंसीज हैं, कैसे याद करें, कहीं से भी कुछ भी आ गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जो भी आपका कंट्री न्यूज़ में रहता है ज़्यादा किसी भी वजह से, वहाँ का आपका मेनली पूछा जाता है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर किर्गिस्तान की बात करें, ये थोड़ा न्यूज़ में आया तो आपको इसका देख के जाना है। ठीक है, तो हो सकता है किर्गिस्तान का पूछ ले, तो यहाँ पे किर्गिस्तान का आप ध्यान रखेंगे कैपिटल क्या होती है, जैसे बिश्केक होती है और करेंसी यहाँ पर होती है सोम। ठीक है, तो ये आपको ऐसे पॉइंट्स नोट करते हुए चलने हैं। ये बात हो गई अपॉइंटमेंट्स की। अब चलते हैं नेक्स्ट पर, गवर्नमेंट स्कीम्स। गवर्नमेंट स्कीम्स आपकी लॉन्च करी जाती हैं, क्या क्या पॉइंट्स आपको नोट करने होते हैं, किस दिन लॉन्च हुई है, यानी कि डेट लॉन्च हुई है, ठीक है, डेट किस दिन लॉन्च की गई है, कोई ऐसा पर्टिकुलर डे है कि उस दिन करी है तो वो आपको देखना है, किसने लॉन्च करी है, बाय हुम, ठीक है, बाय हुम, वेयर, ठीक है, कौन से स्टेट की है वो, कौन से स्टेट की है और कहाँ पर लॉन्च की गई है, और पर्पस, किस वजह से उसे लॉन्च किया गया है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको गवर्नमेंट स्कीम्स के देख के जाने हैं। कुछ आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम्स होती हैं, कुछ आपकी स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स होती हैं, आपको सारे ही जो न्यूज़ में रही हैं सारी वो देख के जानी होती हैं। ठीक है, चलो अब एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसके ऊपर। Which state has launched a crop relief scheme, Kisan Fasal Rahat Yojana. Kisan Fasal Rahat Yojana कौन सी स्टेट ने लॉन्च करी है? करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा झारखंड। झारखंड ने ये लॉन्च करी है। अब यहाँ देखो, ये हमने देख लिया किसकी स्कीम है, झारखंड की स्कीम है, ठीक है, किस पर्पस के लिए है, क्रॉप रिलीफ, ठीक है, और नाम से भी आपको समझ आ रहा है कि किसान फसल राहत योजना, नाम से समझ में आ रहा है कि जो फार्मर्स के लिए क्रॉप्स वगैरह डैमेज हो जाती हैं उसके लिए सिक्योरिटी कवर प्रोवाइड कराने के लिए ये स्कीम लॉन्च करी गई है, ठीक है। तो ये आपको चीज़ें ध्यान रखनी है, इसी टाइप से आपको बाकी स्कीम्स भी अपनी कवर करनी है। आगे देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक, नेबरिंग कंट्रीज। अब नेबरिंग कंट्रीज में देखो, जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं उनकी कैपिटल और करेंसी तो ये तो आपको करनी ही करनी है। हाल ही में उनमें कुछ ऐसा इवेंट हुआ है वहाँ पर जो कि न्यूज़ में रहा है, तो वो भी आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पहला क्वेश्चन देखें तो ये है आपका, in which countries navy Indian submarine I N S Sindhuvir has been inducted recently, ठीक है। अब यहाँ पर देखो नेबरिंग कंट्रीज की बात हमने करी, उसमें एक क्वेश्चन क्यों इंक्लूड किया, क्योंकि ये हुआ है म्यांमार में, ठीक है। बाकी कंट्रीज का भी देखना है, लेकिन नेबरिंग कंट्रीज का भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इंडिया की सबमरीन का नाम क्या था यहाँ पर, I N S Sindhuvir. कहाँ गई है, म्यांमार में इंडक्ट कराई गई, और म्यांमार में जाकर नेम चेंज करके इसका कर दिया यू एम एस मिनिये थेनकथु, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब म्यांमार में गई है तो भाई म्यांमार की कैपिटल और करेंसी आपको ये भी पता होनी चाहिए, हो सकता है ये भी पूछ लिया जाए वहाँ पर क्वेश्चन क्वेश्चन आपसे। तो यहाँ पर इसकी कैपिटल हो जाएगी नेपीटाओ, ठीक है, और क्या हो जाएगी करेंसी। तो इस टाइप से आपको तैयार करना होता है। अब सपोज करो म्यांमार की आपसे कैपिटल और करेंसी पूछ ली, आपको तो ये लगेगा कि इतने सारे इतने सारे कैपिटल करेंसीज होती हैं, कहाँ तक याद करें, कहीं भी कुछ भी पूछ लेता है ये तो। ऐसा नहीं है कहीं भी कुछ भी नहीं पूछता है, जो चीज़ न्यूज़ में रहती है वहीं से आपका पूछा जाता है, ठीक है। I hope यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं आप। आपका है नेक्स्ट स्पोर्ट्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। जो भी आपके स्पोर्ट्स इवेंट्स होते हैं, क्या क्या पॉइंट्स नोट करने हैं आपको। इवेंट्स होते हैं कहाँ पर हुए हैं, वेयर, ठीक है, वेयर। अब कहीं पे आपने देखा होगा टॉर्च बियरिंग सेरेमनी होती है, तो वहाँ पर टॉर्च बियरर कौन रहा है ये भी आपको देखना होता है, ठीक है। या फिर आपके मैस्कॉट्स रखे जाते हैं, मैस्कॉट्स कौन रखे गए हैं वो भी आपको देखना है, ठीक है। और फ्यूचर इवेंट्स के जो प्लेसेस होते हैं वो भी डिसाइड कर लिए जाते हैं, तो वो भी आपको देखना है कि कहाँ पर कराए जाएंगे फ्यूचर में इवेंट्स, ठीक है, अगर डिसाइडेड हो गए हैं तो। और स्पोर्ट्स में कोई फेमस पर्सनैलिटी है जिसकी सपोज करो डेथ हो गई है तो वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड थे वो भी देखना है। किसी स्पोर्ट्स पर्सन को अवार्ड दिया गया है वो कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है वो भी देखना है, रिलेटेड पर्सन्स देखने हैं, ठीक है। और किसी भी कोई भी इवेंट हुआ है वहाँ पर वो किसने जीता है, जैसे अगर आईपीएल है, मान लो आईपीएल की बात करें तो आईपीएल किसने जीता है, तो वो सब आपको विनर्स आप बोल सकते हो, विनर्स के नेम भी आपको यहाँ पर देखने हैं, ठीक है। ये सारे आपके स्पोर्ट्स से क्वेश्चन बन सकते हैं। एक बार हम देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन ये है आपका where is Khelo India ice hockey tournament 2021 organised. ठीक है, कहाँ पर होगा? करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा option number B, Chiktan Kargil Ladakh, यहाँ पर आपका ऑर्गेनाइज किया गया। अब यहाँ पर देखो, ये हमने देख लिया यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया। जब हमने खेलो इंडिया देखा तो हमें यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए, ये तो आइस हॉकी टूर्नामेंट था। अगर हम खेलो इंडिया यूथ गेम्स की बात करें तो यूथ गेम्स थर्ड जो उसका एडिशन था वो आपका कराया गया गुवाहाटी में। ठीक है, महाराष्ट्र नंबर वन पर था, मैस्कॉट्स विजय और जया थे। और फोर्थ की अगर हम बात करें, फोर्थ आपका हरियाणा में कराया जाएगा। तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स होते हैं जो कि आपको एकदम टिप्स पे पता होने चाहिए। आप बार बार जब रिवाइज करते रहोगे सारे आपको एकदम से याद हो जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे रिलेट करते हुए चलना है हर क्वेश्चन को कि हम यहाँ से और कुछ क्या रिमाइंड कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, where will the 2030 Asian Games be hosted. 2030 Asian Games कहाँ पर कराए जाएंगे? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दोहा। ठीक है, दोहा में आपके ये कराए जाएंगे। अब 2030 की बात हो रही है यहाँ पर, है ना, तो इससे पहले भी आपके कराए गए होंगे, कहाँ पर कराए गए वो आपको देखना है। जैसे हम 2018 की बात करें, 18 में आपके इंडोनेशिया में कराए गए थे, उसके बाद फिर 22 में आपके 22 में आपके यहाँ पर चाइना में कराए जाएंगे, फिर 26 में आपके जापान में, उसके बाद 30 में तो हमने देख ही लिया कतर में होंगे, और 34 में, 34 में आपके सऊदी अरेबिया में होंगे। तो ये सारे आपको याद रखने हैं लोकेशंस कि कहाँ पर इसको कराया जाएगा। यहाँ से आपका ज़रूर क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है, फर्स्ट विमेन। जैसे हमने आपको बताया था कि फर्स्ट अगर किसी भी क्वेश्चन में लग जाता है तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्पेशली अगर फर्स्ट विमेन लग गया, फर्स्ट फीमेल लग गया तो वो वैसे ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो ये सारे ही पॉइंट्स आपको नोट करते हुए चलने, देखना है कि कहाँ कहाँ पे आपका कुछ ऐसा हुआ है। यहाँ पर देखो क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर पर, who has become the first women to officiate in a men's test match cricket as the fourth और रिजर्व एम्पायर। पहली विमेन कौन बनी है, ठीक है, फोर्थ और रिजर्व एम्पायर के रूप में, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Claire Polosak. ठीक है, नेम आपको याद रखना है, ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है। अब नेम हमने देख लिया तो आपको ये भी पता होना चाहिए कौन सी कंट्री की है ये। ठीक है, कौन सी कंट्री की है, ऑस्ट्रेलिया की है ये। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि कहाँ की है, ऑस्ट्रेलिया की है ये, और ये फर्स्ट वुमेन बन गई है to officiate in men's test match cricket. तो ये आपको इस टाइप से स्पोर्ट्स के सारे ही इवेंट्स कवर करते हुए चलना है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका बुक्स एंड ऑथर्स। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। काफ़ी सारी बुक्स होती हैं वैसे जो ज़्यादा न्यूज़ में रही होती हैं, वो सारी आपको कवर करनी होती हैं कि किसके ऑथर कौन है, या फिर कोई प्राइज़ दिया गया है तो कौन सी बुक को मिला है और उसके ऑथर कौन है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप क्वेश्चन देखो, who has penned the book right under your nose. Right under your nose के ऑथर कौन है, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका R Giridharan. R Giridharan correct answer हो जाएगा। अब यहाँ पर और कुछ आपको याद नहीं रखना है, केवल इनके ऑथर ही नेम याद रखने हैं। ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं।
Who is the author of the book Ayodhya released by Devendra Fadnavis? ठीक है, किसने रिलीज किया है? देवेंद्र फडणवीस ने रिलीज किया है। ऑथर कौन है इसके? यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका माधव भंडारी। आप यहाँ जरा देखो एक बार, यहाँ पर ना ऑप्शंस जो है काफ़ी अच्छे ऑप्शंस दिए हुए हैं। अच्छे हम क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इनकी बुक्स ना 2020 में आपकी आई थी, न्यूज़ में रही थी, तो इसलिए एक बार इनकी भी बुक्स आप देख लो। जैसे सबसे पहले मुझे सोनाली चितलकर का नेम दिख रहा है, ठीक है। सोनाली चितलकर ने एक बुक लिखी थी दिल्ली राइट्स 2020। प्रेरणा मल्होत्रा और मोनिका अरोरा के संग मिलकर इन्होंने बुक लिखी थी दिल्ली राइट्स 2020। तो ये भी आपको साथ में नोट करके चलना है, रिवीजन भी हो जाएगा ऐसे। हरी खेमका है, ठीक है, उन्होंने लिखी थी on the move my journey as a relentless entrepreneur, ठीक है। अयोध्या भी हमने देखा तो अयोध्या से एक और बुक आपकी रिलीज हुई थी अमेजिंग अयोध्या। केवल एक वर्ड ऐड कर दो, अमेजिंग अयोध्या। अमेजिंग अयोध्या किसने लिखी? वो लिखी थी नीना राय ने। अमेजिंग अयोध्या, ठीक है, वो किसने लिखी थी? वो लिखी थी आपकी नीना राय ने। तो इस टाइप से आपको पढ़ते हुए चलना है कि कहाँ पर कौन सी चीज़ हम कवर कर सकते हैं। ऐसे आप बार बार रिवाइज करोगे तो सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और कुछ मार्क्स तो आपके पक्के हो जाएंगे कि अगर current affairs से क्वेश्चन आता है तो आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, days and themes. Days and themes में आपको क्या करना होता है? सबसे पहले तो डेट, किस दिन मनाया जाता है पर्टिकुलर डे, ठीक है, और क्यों मनाया जाता है, रीज़न उसका, ठीक है, एक सिंपल वर्ड में। थीम, अगर कोई थीम रखी गई है, हर बार थीम नहीं रखी जाती है, हर एक डे की नहीं रखी जाती है, लेकिन अगर थीम रखी गई है तो वो आपको थीम देखनी है उस पर्टिकुलर ईयर की, कि उस पर्टिकुलर ईयर की थीम क्या रही है। क्वेश्चन के तौर पर हम देख लेते हैं, what was the theme for Pravasi Bharatiya Divas और एनआरआई डे 2020। प्रवासी भारतीय दिवस या फिर एनआरआई डे आप बोल सकते हैं, इसकी थीम क्या रखी गई, यहाँ पर आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट है, कुछ कुछ डेज आपके इंपॉर्टेंट होते हैं तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत, इसकी थीम हो जाएगी। यहाँ पर देखो ये भी पता होना चाहिए, हो सकता है वो थीम ना पूछ के पूछ ले किस दिन मनाया जाता है। ये आपका 9 जनवरी को मनाया जाता है, 9 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। तो ऐसे आपको डेज और थीम्स भी सारी कवर करते हुए चलनी है। नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं रैंकिंग्स। हाँ जी, रैंकिंग्स देखो, रैंकिंग्स में क्या क्या कवर करना होता है। रिपोर्ट्स और इंडेक्सेस आपके आते हैं, किसने निकाला है, बाई होम, ठीक है। बाई होम वाला जो है ये आपका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट होता है जहाँ पर आपका क्वेश्चन बनता है, अदरवाइज सबका नहीं देखना होता है। मेनली आपको यहाँ पर इंडिया की रैंक देखनी होती है, ठीक है। इंडियाज रैंक, इंडिया की रैंक क्या रही है, नंबर वन पर कौन रहा है, नंबर वन पर कौन रहा है, ये देखना होता है। बस ये तीन चीज़ अगर आपको पता है तो आपका काम बन जाएगा, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाना चाहिए, ठीक है। एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं हम।
What was the rank of India in the Henley Passport Index 2021? Henley Passport Index निकाला, किसने निकाला? इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने निकाला। इसमें इंडिया की रैंक यहाँ पर 85 रही है। क्या रही है इंडिया की रैंक? 85 रही है। नंबर वन पर आपका यहाँ पर जापान रहा है, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट याद करते हुए चलने हैं। छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं बट काफ़ी अगर याद हो गए आपको तो काफ़ी अच्छे रहते हैं, मार्क्स आप आराम से ला सकते हो। फिर है आपका which country ranked first in the list of countries most impacted by terrorism according to global terrorism index 2020। Global terrorism index 2020 निकाला गया, उसमें सबसे ज़्यादा टेररिज्म से इम्पैक्ट होने वाला कौन सा देश है? यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अफगानिस्तान, ठीक है। अफगानिस्तान ने यहाँ पर टॉप किया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अफगानिस्तान नंबर वन पर होगा। इंडिया की रैंक भी आपको ध्यान रखनी है, इंडिया यहाँ पर नंबर एट पर आया है, ठीक है। ये आपके रैंकिंग के क्वेश्चंस हो गए। फिर आता है आपका समिट्स एंड ग्लोबल इवेंट्स। कोई समिट कराया गया, कोई ग्लोबल इवेंट कराया गया, कहाँ पर कराया गया, ठीक है, वेयर, ठीक है, वहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है, इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है तो उसका इंपॉर्टेंट डिक्लेरेशन हुई है या कुछ और हुआ है तो वो आपको देखना है कि कहाँ पर हुई है, या फिर इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किसने किया है, इंडियन डेलीगेशन कौन गया है वहाँ से, तो ये आपको देखना है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं, या फिर अगर कोई थीम रखी गई है उसकी तो वो थीम भी आपको देखनी है। कुछ पॉइंट्स आपको देखने होते हैं अगर समिट्स और कॉन्फ्रेंसेस वगैरह कराए जाते हैं, ठीक है। एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। What was the theme for the fourth one planet summit? Fourth one planet summit आपका कराया गया, उसमें थीम क्या रखी गई? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका let's act together for nature, option number D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसकी थीम रखी गई थी, ऑर्गेनाइज किसने किया था यहाँ पर? फ्रांस ने किया था। किसके संग मिलकर? यूनाइटेड नेशंस और वर्ल्ड बैंक के संग मिलकर इन्होंने ये ऑर्गेनाइज किया था। तो इस टाइप से आपको और भी पॉइंट्स कवर करते हुए चलने होते हैं अगर आप एक क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो, ठीक है। एक और देख लेते हैं, who has inaugurated the two day virtual international Akhand conference EDUCON 2020? किसने इनॉग्रेट किया? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल निशांक, इन्होंने ये इनॉग्रेट किया। कौन है? एजुकेशन मिनिस्टर हैं आपके ये, इन्होंने इसे इनॉग्रेट किया है, ठीक है। चलो अब देखते हैं अवार्ड्स एंड ऑनर्स। अवार्ड्स भी बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, काफ़ी क्वेश्चन आपके यहाँ पे पूछे जाते हैं। अब अवार्ड्स आपके बहुत टाइप के हो जाते हैं, नोबेल प्राइजेस हो गए या फिर अर्जुन अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड, खेल रत्न हो गए, ज्ञानपीठ पुरस्कार, बहुत सारे आपके प्राइजेस होते हैं, तो वो सब आपको देख के जाने हैं, वहाँ से ज़रूर क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। किसको मिला है और किस पर्टिकुलर वजह से मिला है, वजह रीज़न आपको हर एक का नहीं देखना होता है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जैसे नोबेल प्राइज़ हुए तो वहाँ पर पता होना चाहिए कि किस वजह से उनको दिया गया है ये नोबेल प्राइज़, ठीक है। तो इस टाइप से आपको कवर करने होते हैं इसके पॉइंट्स।
क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। Who among the following has won the International Children's Peace Prize for his work to stop cyber bullying of teens? Cyber bullying लोग रोकने के लिए इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज किसे दिया गया? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सादत रहमान। ठीक है, बांग्लादेश के हैं ये, इन्हें ये दिया गया है। किस पर्पज़ के लिए दिया गया है? साइबर बुलिंग रोकने के लिए। इन्होंने एक ऐप डेवलप करी थी साइबर टीन नेम से, इस वजह से इन्हें ये दिया गया है इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज। ठीक है, एक और देख लेते हैं। Which of the following organisation, organisation has won the 2020 UN global climate action award? 2020 UN global climate action award किसे दिया गया? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, global Himalayan expedition को दिया गया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम दिख रहा है मुझे ऑप्शन नंबर ए में, इसको भी एक प्राइज मिला है, इसको नोबेल पीस प्राइज 2020 मिला है। ठीक है, तो इस टाइप से आपको कवर करते हुए चलना है कि किसको कौन सा प्राइज मिला है। ऑप्शंस में अगर आपको दिख रहा है तो ऐसे आप रिवाइज कर सकते हो और चीज़ें माइंड में सेट हो जाएंगी एक बार पढ़ लिया तो। फिर आती हैं आपकी मिलिट्री एक्सरसाइज, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं। मिलिट्री एक्सरसाइज भी देखो इंडिया की जो होती है किस कंट्री के संग कौन सी होती है वो आपको देखना है। ठीक है, और लोकेशन, लोकेशन हर एक की नहीं पूछी जाती है, कभी कभी किसी किसी की पूछ ली जाती है जो ज़्यादा न्यूज़ में रही हो, तो वो सब आपको देखते हुए चलना है। देखते हैं यहाँ पे Naseem Al Bahar is a bilateral naval exercise between India and which other country. यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओमान और इंडिया के बीच में ये वाली कराई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, बाकी सारी कंट्रीज के संग भी आपको पता होना चाहिए इंडिया कौन कौन सी एक्सरसाइजेस करता है। फिर आपका which country has recently announced its withdrawal from Russia's Kavkaz 2020 military exercise. ठीक है, रशिया की जो एक्सरसाइज है इसमें से किसने विड्रॉ किया है? अब यहाँ पर देखो ये नहीं पूछा है कि किस किस के बीच में होती है, न्यूज़ में था ये चीज़ कि भाई इन-, अ, किसने विड्रॉ किया है, तो यहाँ पर क्वेश्चन बन गया आपका। यहाँ पर इंडिया ने इसमें से विड्रॉ कर लिया है। ठीक है, और इसका एक और नाम भी है कवकस एक्सरसाइज का, कॉकसस, कॉकसस एक्सरसाइज भी इसको बोला जाता है। तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि मिलिट्री एक्सरसाइज हमेशा यही पूछे कि भाई इंडिया की किसके संग होती है। कुछ और क्वेश्चन जैसे यहाँ पे न्यूज़ में था कि विड्रॉ कर लिया है, तो यहाँ पर इस टाइप का क्वेश्चन आपका बन गया, कहाँ पर कराई गई, रशिया में कराई गई है। ठीक है, फिर आपका आता है places and persons in news. कुछ प्लेसेस या पर्सन्स जो कि न्यूज़ में रहे हों वो भी आपको देखते हुए चलना है। जैसे यहाँ पर देखो पहला क्वेश्चन है आपका इंडियाज फर्स्ट फायर पार्क। अब इंडिया का पहला है तो हमने जैसे ही बोला कि फर्स्ट अगर कहीं भी लग जाता है तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। फायर पार्क है, कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? ये आपका इनॉग्रेट किया गया उड़ीसा में, उड़ीसा में भुवनेश्वर में इसे इनॉग्रेट किया गया। ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। एमडीएच ओनर महाशय Dharampal Gulati passed away recently, in which year he was honoured with the Padma Bhushan, the third highest civilian award in the country. अब यहाँ पर देखो ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। ठीक है, हमने बहुत बार टीवी पे देखा है एमडीएच ओनर है। ठीक है, इनका हाल ही में देहांत हुआ तो ये इंपॉर्टेंट हो गए। और इनको जो, अ, अवार्ड दिया गया था पद्म भूषण, अब ऐसा नहीं है कि सभी का हमें ध्यान रखना है, लेकिन इन्हें हाल ही में दिया गया था, ज़्यादा पुराना नहीं हुआ है, इसलिए हमें ध्यान रखना है कि ट्वेंटी नाइनटीन में इन्हें ये मिला था। इनको हम स्पाइस किंग से, स्पाइस किंग के नेम से भी जानते हैं। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि एम डी एच ऑनर कौन है, तो यहाँ पर धर्मपाल गुलाटी आपका आंसर होगा। तो ये काफ़ी न्यूज़ में रहे थे, इसलिए आपको कुछ जो पर्सनस वगैरह होते हैं जो न्यूज़ में रहते हैं, प्लेसेस वगैरह जो न्यूज़ में रहती हैं, उनको आपको कवर करते हुए चलना है, ठीक है। यहाँ पर हमारे सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स खत्म हो गए। मिसलेनियस टॉपिक्स आप कुछ बोल सकते हो, कहीं पे कोई चीज़ मिली है या फिर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है वहाँ पर, कुछ नया डेवलप किया गया है, तो वो सारी चीज़ भी आपको कवर करते हुए चलनी है। बुलेट फॉर्म में सजेशन रहेगा, बुलेट फॉर्म में आप नोट्स बनाओ अपने, ठीक है, ताकि रिवाइज करने में ईजी रहे। और नोट्स प्रॉपर बना के चलने हैं आपको, चाहे जहाँ से भी आप कवर करो, नोट्स प्रॉपर बना के चलने हैं, क्योंकि बाद में एक जगह थोड़ी थोड़ी स्पेस में सब कुछ लिखा होता है तो रिविजन करने में ईजी रहता है। और डेली के Current Affairs करो। काफ़ी बच्चों को दिक्कत आती है, क्या करते हैं, एग्जाम से एक महीना पहले आप स्टार्ट करते हो Current Affairs, फिर सात आठ महीने के एक महीने में करना बहुत मुश्किल हो जाता है, सारी चीज़ें एकदम याद नहीं हो पाती हैं। डेली का थोड़ा थोड़ा टाइम निकालो, बहुत ज़्यादा टाइम मत निकालो। इस टाइप से आप डेली का थोड़ा थोड़ा करोगे और सारा कुछ कवर हो जाएगा। टारगेट अपना सेट कर लो, कितना टाइम है आपके एग्जाम में उतना देख लो, और फिर डेली का थोड़ा थोड़ा करके आप कवर कर सकते हो, ठीक है। बाकी देखो टेस्ट लगा लिया करो, टेस्ट आपके लॉन्च भी कर दिए गए हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री है, तो आप इसमें एनरोल भी कर सकते हैं। Unacademy पर ही हैं आपके, अठारह जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं, इकतीस जनवरी तक चलेंगे ये। डेली टेस्ट हैं, छोटे छोटे टेस्ट होते हैं, तो आपको पता चल जाएगा क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाते हैं। बिल्कुल फ्री हैं, कोई भी इसमें एनरोल कर सकता है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ ही आपका ये super platinum free section wise mock test ये भी आपका लॉन्च किया गया है, पच्चीस जनवरी से स्टार्ट होकर इकतीस जनवरी तक आपका ये चलेगा। सेक्शन वाइज टेस्ट रहेगा, जीके का अलग, रीजनिंग का अलग, क्वांट का अलग, इंग्लिश का अलग, तो आप चेक कर सकते हो आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की है। उसके साथ ही आपके कई सारे बैचेस भी लॉन्च किए जा रहे हैं। पच्चीस जनवरी से कौन कौन से बैचेस हैं आप यहाँ देख सकते हो। चैलेंजर्स बैच हो गया, सफलता हो गया, सीईटी हो गया, और एमटीएस के लिए, जीडी कांस्टेबल के लिए, सीएचएसएल के लिए काफ़ी सारे बैचेस हैं जिसमें आप चाहो तैयारी कर सकते हो। और सब्सक्रिप्शन लेने के लिए प्राइस हाइक आपका होने जा रहा है पच्चीस जनवरी से, तो अगर किसी ने भी सोचा है अच्छे से तैयारी करने का, बेस्ट प्लेटफॉर्म है Unacademy Plus. यहाँ पर आपको सब कुछ एक ही जगह मिल जाता है। जब पीडीएफ की मैं बात करूँ, स्टडी मटेरियल की बात करूँ, क्विज की बात करूँ, मॉक टेस्ट की बात करूँ, डाउट क्लियर सेशंस आपके अलग से रखे जाते हैं, सब कुछ एक ही जगह मिलता है। और सारे ही टीचर्स के कोर्सेज आपको एक जगह मिलते हैं जिससे आप चाहो उससे पढ़ सकते हो। प्राइस हाइक होने जा रहा है सत्ताईस पच्चीस जनवरी से, तो उससे पहले ही आप ले लेना। PMYT अप्लाई करना, सबसे पहले तो अपना ड्यूरेशन सेट करना, कितने मंथ्स का आपको लेना है। जैसे ट्वेंटी फोर मंथ्स का अगर आपको लेना है, आपने यहाँ पर करा, फिर आपसे रेफरल कोड पूछा जाएगा। PMYT जैसे ही आप एंटर करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही अगर आप SSC, BANK और RAILWAYS, अगर इन तीनों को ही टारगेट कर रहे हो तो बेस्ट यहाँ पर रहेगा आपके लिए कॉम्बो ऑफर निकाला गया है। इसमें अगर आप पूरा एक साल का लेते हो तो वो आपको इतने रुपीज़ का पड़ेगा, दो साल का लेते हो तो वो इतने रुपीज़ का पड़ेगा, और तीन साल का लेते हो तो वो इतने का पड़ेगा। और ये कब पड़ेगा, जब आप अप्लाई कर दोगे कोड कौन सा, PMYT, इसे अभी के अभी नोट कर लो, ठीक है। पच्चीस से प्राइस हाइक हो जाएगा, उसके बाद आपका सेम प्राइस नहीं रहेगा, प्राइसेस इंक्रीज हो जाएंगे। तो अगर इन तीनों को टारगेट कर रहे हो तो बेस्ट कॉम्बो ऑफर रहेगा। PMYT जैसे ही अप्लाई करोगे मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा।
रेफरल कोड की जगह PMYT लगा देना, PMYT को नोट कर लो, ठीक है। इसी से मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। और मैं फिर से बता रही हूँ, 25 से आपका प्राइस हाइक हो रहा है, उससे पहले ही ले लो आप, अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो।